यहाँ पे हमें एक polygon दिया गया है जिसका हमें एरिया फाइंड आउट करना है। तो इस polygon का एरिया फाइंड आउट करने के हमारे पास दो मेथड हैं। पहले मेथड में हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको एक रेक्टेंगल और एक trapezium में डिवाइड करेंगे और उनका एरिया निकाल के हम इस polygon का एरिया फाइंड आउट कर देंगे। ठीक है, तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से होगा। तो देखिए जो ये सिक्स सेंटीमीटर है ना, इसके पैरेलल हम यहाँ पे एक लाइन और ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, तो इसके पैरेलल यहाँ पे ये लाइन होगी। जब ये सिक्स सेंटीमीटर है तो ये भी सिक्स सेंटीमीटर होगी, क्योंकि ये हमारे पास फर्स्ट जो फिगर है ये बन गया है एक रेक्टेंगल। ठीक है ना, क्या बन गया, एक रेक्टेंगल। और रेक्टेंगल की जो अपोजिट साइड है वो होती है इक्वल। ठीक है भाई, अब देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है ना वो है थ्री सेंटीमीटर और यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है वो है टू सेंटीमीटर। तो इसका मतलब जो यहाँ से और यहाँ तक की लेंथ है वो कितनी बन जाएगी, वो बन जाएगी वन सेंटीमीटर। ठीक है ना, ये थ्री में से टू माइनस करके आया हमारा वन सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पे हमारी जो trapezium है ना उसका जो हाइट है वो आ गया है वन सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ area of polygon, area of polygon. तो ये कैसे निकलेगा, ये निकलेगा area of rectangle, area of rectangle plus में area of trapezium, area of trapezium. ठीक है, तो रेक्टेंगल का एरिया कैसे निकलेगा हमारा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ करके। तो इसका जो लेंथ है वो कितना है, वो है सिक्स सेंटीमीटर और ब्रेथ कितना है वो है टू सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारे पास कितना, सिक्स टू ट्वेल्व, ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम यहाँ पे trapezium का एरिया फाइंड आउट कर लेते हैं। तो trapezium का जो एरिया है ना वो कैसे निकालते हैं, वो निकालते हैं वन बाई टू मल्टीप्लाई में हाइट। हाइट कितनी है यहाँ पे, ये है one centimetre and sum of parallel sides. तो पैरेलल साइड्स क्या है यहाँ पे, ये है six centimetre and five centimetre. तो सिक्स प्लस फाइव निकाल लेंगे यहाँ पे, ऐड कर देंगे इनको, ये आ जाएगा वन बाई टू मल्टीप्लाई में वन एंड मल्टीप्लाई इलेवन। ठीक है, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस में इलेवन वन चा इलेवन अपॉन में टू सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस में इलेवन अपॉन टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा five point five centimetre square. जब इनको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा seventeen point five centimetre square. तो एक तरीका तो हमारे पास ये हो गया। अब दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड ये है कि हम क्या करेंगे, जो ये polygon है ना इसको एक कंप्लीट रेक्टेंगल बना देंगे इनको एक्सटेंड करके। ठीक है ना, ऐसे डॉट डॉट और यहाँ पे ये डॉट डॉट। तो हम क्या करेंगे, इस रेक्टेंगल में से, ठीक है ना, इस रेक्टेंगल में से हम ये ट्राइंगल का एरिया माइनस कर लेंगे। तो मैं इसका नॉमेनक्लेचर कर देता हूँ इस तरह से, ए बी सी डी और ये यहाँ पे ई और यहाँ पे एफ। ठीक है ना, तो इधर लिख देता हूँ मैं एरिया ऑफ polygon. अब दोनों मेथड में से किसी से भी कर सकते हो, एरिया ऑफ polygon. तो ये कैसे आएगा, ये आएगा area of rectangle A B C D. तो ये आ जाएगा area of rectangle A B C D minus area of triangle, area of triangle E B F, ठीक है। अब देखिए जो यहाँ पे आपका रेक्टेंगल है ना, उसकी लेंथ कितनी है, उसकी लेंथ है सिक्स और ब्रेथ है थ्री, ये वाले लेंगे हम, ठीक है। तो ये आ जाएगा थ्री सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है ना। लेंथ कितनी है, सिक्स सेंटीमीटर, मल्टीप्लाई ब्रेथ कितनी है इसकी, ये है थ्री सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा सिक्स थ्री सा एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब इसमें से माइनस कर देते हैं हम किसको, ये ट्राइंगल के एरिया को। तो ट्राइंगल का एरिया यहाँ पे कैसे निकालेंगे, देखिए जो इसका बेस है ना वो कितना रह जाएगा, देखो ये तो सिक्स है और ये यहाँ से यहाँ तक फाइव है, ठीक है। तो इसको इधर तक होने के लिए देखो रेक्टेंगल की जो अपोजिट साइड है ना वो होती है इक्वल, ये सिक्स है तो ये यहाँ से यहाँ तक सिक्स होनी चाहिए और ये फाइव दी हुई है यहाँ से, तो सिक्स में से फाइव जाएगा तो ये कितना बचेगा, वन सेंटीमीटर। उसी तरह से रेक्टेंगल की जो ये वाली साइड है मतलब ब्रेथ है, ठीक है ना, तो जितनी ये है उतनी ही यहाँ से यहाँ तक ये होगी और ये यहाँ से यहाँ तक दो दे रखी है, तो थ्री में से टू जाएगा तो ये भी हमारे पास कितनी बचेगी, वन बचेगी। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ one by two multiply base into height, तो बेस भी वन है और यहाँ पे हाइट भी वन है, ठीक है। तो ये रह जाएगा one upon two centimetre square, तो ये आ जाएगा एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर माइनस में वन अपॉन टू का जीरो पॉइंट में फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर, तो एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर में से जीरो पॉइंट फाइव जाएगा तो ये बचेगा सेवनटीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर।